आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ hibiscus hair mask के बारे में। हिबिस्कस जिसको हम गुड़हल के फूल भी कहते हैं। गुड़हल का फूल कैसा होता है? रेड रेड कलर का होता है। उसकी जो पत्तियाँ होती हैं, लीव्स, वो ग्रीन ग्रीन होती हैं। कुछ लोग हेयर मास्क में सिर्फ फ्लावर यूज़ करते हैं, कुछ लोग सिर्फ लीव्स यूज़ करते हैं, कुछ लोग दोनों को मिक्स करते हैं। मैं कौन सी कैटेगरी में आती हूँ? मैं कुछ भी यूज़ नहीं करती उनमें से। मैं एक्चुअली उसका जो लीव्स का पाउडर होता है ग्रीन वाला, मैं वो यूज़ करती हूँ, क्योंकि रेड में मुझे ऐसा लगता है कि शायद थोड़ा सा वो आपके बालों में स्टेन छोड़ जाए। आपको नहीं चाहिए कि कोई भी कलर आपके बालों में आए, तो आप भी ग्रीन हिबिस्कस पाउडर यूज़ कर सकते हैं। आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ इसके तीन वेरिएंट्स। नंबर वन, जिनको डैंड्रफ का इशू है उनको किस तरह से मास्क बनाना चाहिए। नंबर टू, जिनको hairgrowth का हमेशा इशू रहता है उनको किस तरह से मास्क बनाना चाहिए। नंबर थ्री, जिन लोगों को बालों को, जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा ब्रिटल हैं, जल्दी टूट जाते हैं, ड्राइनेस है, उनको ये मास्क किस तरह से बनाना है। बट उससे पहले मैं आपको हिबिस्कस के क्विकली क्विकली बेनिफिट्स बताती हूँ। हिबिस्कस में विटामिन सी का कंटेंट बहुत ज़्यादा हाई है, इसमें फ्लेवेनॉइड्स मिलते हैं, प्रोटीन बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है इसमें, जिसकी वजह से ये आपके बालों को जड़ों से स्ट्रेंथन करता है, उनको स्मूथ और सॉफ्ट टेक्सचर देता है। प्लस ये आपके स्कैल्प में कोई भी इन्फेक्शन अगर है या फिर normal dandruff issues and all of that, उसके अगेंस्ट भी फाइट करता है। लेकिन अगर आप इसमें कुछ अलग-अलग इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं तो इसकी जो पोटेंसी है या इसकी जो पावर है आपको, आपके बालों को हेल्प करने के लिए, आपके बालों को हेल्दी बनाने के लिए, वो और भी बढ़ जाती है। तो मैं आगे डिस्कस करती हूँ कि कौन-कौन से मास्क में आप क्या क्या है। Mask number one, that is for hair growth. Hairgrowth का मुझे कभी-कभी ऐसे कमेंट्स में आता है कि पहले तो hairgrowth को समझ लो। hairgrowth दो टाइप से हो सकती है, एक तो जड़ों से ग्रोथ, दूसरा लेंथ वाइज ग्रोथ। तो कुछ कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है अगर आपको लेंथ को अगर एनहांस करना है। कुछ कुछ ऐसे ingredients हैं जो कि वॉल्यूम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं को, लेकिन कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो कि दोनों के लिए बेनिफिशियल हैं। And that ingredient is amla, Indian gooseberry amla. तो इसमें आपको क्या करना है, आपको आंवला पाउडर लेना है थोड़ा सा, मतलब एक, एक से डेढ़ स्पून ले लो, और एक से डेढ़ स्पून ही आप लेंगे हिबिस्कस पाउडर। दोनों को मिक्स करना है, उसमें आप डालेंगे कर्ड तीन से चार चम्मच, और बाकी की कंसिस्टेंसी अगर आपको चाहिए वो आप डाल सकते हैं कंसिस्टेंसी अनुसार, जैसे बोलते हैं ना नमक स्वाद अनुसार, तो कंसिस्टेंसी अनुसार आप उसमें पानी डाल सकते हैं। आपको पतला चाहिए ज़्यादा पानी डालिए, मोटा चाहिए कम पानी डालिए, और उसे अपने पूरे स्कैल्प में स्ट्रैंड्स में फैला के थर्टी से फोर्टी फाइव मिनट्स रखिए और उसके बाद वॉश ऑफ कर दीजिए। ये उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है जिनको वॉल्यूम का प्रॉब्लम है और लेंथ का प्रॉब्लम है। Please don't expect anything miraculous to happen overnight. आपको यूज़ करना है for a good amount of time, क्योंकि ये थोड़ा अलग प्रॉब्लम है। ऐसे प्रॉब्लम्स में आपको इंस्टेंट रिजल्ट नहीं मिलेगा। When it comes to texture आपको जल्दी रिजल्ट मिल सकते हैं, लेकिन when it comes to hair volume, hair length, don't expect any miraculous thing to happen. ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा, लेकिन अगर मैं बोलती हूँ जैसे 14 days challenge, 7 days challenge for skin, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि 14 डेज में आपको सारे के सारे जो बेस्ट आप सोचते हैं वही मिलेगा। आपको थोड़े से रिजल्ट शो होने लगेंगे 14 डेज़ में, 7 डेज़ में, फिर आपको कॉन्फिडेंस लेवल आपका अप हो जाएगा कि हाँ यार ये रेसिपी मुझे हेल्प कर रही है या ये रेमेडी मेरे को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स दे रही है, तो I will continue using it. उसके बाद और भी बेनिफिट्स आपको धीरे-धीरे आते रहते हैं। तो ये हो गया। दूसरा मास्क है that is for dandruff and scalp issues या स्कैल्प इन्फेक्शंस। जिनको Dandruff का प्रॉब्लम है, सबसे अच्छा इंग्रेडिएंट, पहला नाम जो मेरे माइंड में आता है वो है मेथी, फेनुग्रिक सीड। या तो फेनुग्रिक सीड्स का सीधे आप पाउडर बना लीजिए, ग्राइंड किया और उसका पाउडर डाला, या फिर ओवरनाइट सोक किया और उसके बाद उसका पेस्ट सा बनाया और उसमें एक टीस्पून आपने डाला या टेबल स्पून, आपने टेबल स्पून थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा तो देख लीजिए अपना क्वांटिटी अपने बालों के वॉल्यूम लेंथ के हिसाब से, वो डालिए और उसमें कर्ड डालिए, मिक्स कीजिए, पेस्ट बनाइए और बालों में लगाइए, 40 मिनट्स तक रखिए, धो लीजिए। अगला है उन लोगों के लिए जिनको, जिनको प्रॉब्लम है टेक्सचर में या फिर ब्रिटल बाल हैं बहुत ज़्यादा, ड्राइनेस है बालों में, बाल टूटते बहुत जल्दी हैं, तो उन लोगों को क्या करना है, उनको ऐड करना है दो, दो से तीन चम्मच हिबिस्कस पाउडर और उसमें आप ऐड करेंगे उसका डबल ऑलमोस्ट कर्ड और उससे मिक्स करना है और लगा लेना है। ये उन लोगों के लिए है जिनको जड़ों से अपने बालों को मजबूत करना है, ड्राइनेस, ब्रिटलनेस, इन सब से छुटकारा पाना है, तो वो ये यूज़ करेंगे। अगेन टेक्सचर में इंप्रूवमेंट आपको फर्स्ट वॉश में ही दिख सकती है। अच्छा, पहले से कंपैरिजन में आपके बाल टैंगल्ड रहेंगे, टेम्ड रहेंगे, फ्रीजी नहीं रहेंगे, ये आपको समझ आएगा। लॉन्ग रन में फिर आपके जड़ों से मजबूती ये सब धीरे धीरे ऐड होगा। तो आप प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंटली काम कीजिए, क्योंकि लाइफ में छोटे से छोटी, बड़ी से बड़ी चीज़, हर चीज़ आप पॉजिटिव एनर्जी फील करेंगे ना, पॉजिटिव मन में कि होएगा, कुछ अच्छा होगा, कुछ अच्छा होगा, तो अच्छा होगा। ये ज़रूर चाहिए लाइफ में हर चीज़ के लिए, ठीक है। अब अगला है कि हिबिस्कस का मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था, मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाली हूँ कि हिबिस्कस मास्क जिन लोगों ने अपने बालों में अभी तक कोई भी एक्सटर्नल एप्लीकेशन नहीं किया है, उन लोगों को ज़रूर ज़रूर हिबिस्कस का मास्क से ही शुरुआत करनी चाहिए। रीज़न बीइंग क्योंकि एक तो ये बहुत ज़्यादा माइल्ड है, अगर आपके स्कैल्प को एक्सटर्नल एप्लीकेशंस की आदत नहीं है तो आप इससे शुरू करेंगे तो उसको इतना ज़्यादा एकदम से रिस्पॉन्स या उस तरह से नहीं आएगा या फिर अजीब सा तरह से रिएक्ट नहीं करेगा, बजाय उसके कि आप सीधे कोई बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंग्रेडिएंट लेके अपने बालों में लगा रहे हैं स्कैल्प में। तो थोड़ा सा माइल्ड से शुरुआत कीजिए, धीरे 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 स्ट्रॉन्ग ingredients की तरफ बढ़िए। ये बेस्ट तरीका होता है ये सब रेजिम्स वगैरह को फॉलो करने के लिए। नंबर टू, ये आपके स्कैल्प को अच्छे से क्लेंज कर देगा। तो अगर उसमें कोई भी डिपॉजिट्स हैं, एक्सेस ऑयल है, वो निकल जाएगा, तो उसका जो एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस है वो स्पीड अप हो जाएगा, क्योंकि एक्सेस ऑयल का निकलना बहुत ज़रूरी है अगर एब्जॉर्प्शन आपको अच्छा करना है। नॉर्मल नेचुरल ऑयल को बिना निकाले एक्सेस ऑयल को ही रिमूव करेगा, क्लीन करेगा आपके स्कैल्प को। नंबर थ्री, अगर आपके स्कैल्प के पोर्स बंद हैं, उसको एक्सफोलिएट करने की प्रॉपर्टी बहुत ही अमेजिंगली हिबिस्कस पाउडर पूरी कर सकता है। तो आपको ये मास्क लगाने से आपके स्कैल्प के पोर्स जो है ओपन होंगे। तो आप अगर इंटरनली न्यूट्रिशन पास ऑन करना चाहते हैं, आपने डाइट अच्छी कर ली, लेकिन आपके स्कैल्प के जो पोर्स हैं वो बंद हैं, तो आपके स्ट्रैंड्स तक हालांकि हेयर फॉलिकल्स के थ्रू जाएगा, लेकिन उस इक्वल फोर्स, उस अच्छे तरीके से वो आपके फॉलिकल्स से आपके स्ट्रैंड्स तक, आपके ये एंड्स तक नहीं पहुंच पाएगा न्यूट्रिशन। तो स्कैल्प आपका बिल्कुल पोर्स ओपन होने चाहिए, ready to you know throw all the nutrients right till your hair strands and the ends, ऐसा होना चाहिए। दूसरा, अगर आपने एक्सटर्नल एप्लीकेशन किया तो भी अगर पोर्स ही बंद हैं तो एब्जॉर्प्शन प्रोसेस कैसे शुरू होगा? तो इसीलिए कोई भी अगर haircare रेजिम में इंडल्ज होना चाहता है और अभी तक कुछ यूज़ नहीं किया, start with this hair mask. और सेकंड वाला जो माइल्ड hair mask में जो काफ़ी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं तो मैं सजेस्ट करती हूँ, that is flaxseed. Video इधर है, आप ज़रूर देखिए, ये भी बहुत माइल्ड है और क्लेंजिंग एजेंट का काम करता है, बहुत अमेजिंग है। जिन लोगों का स्कैल्प एक्सट्रीमली ऑयली है, एक्सट्रीमली ऑयली हेयर भी है, सिर्फ ऑयली स्कैल्प नहीं, हेयर भी ऑयली है, उनको यूज़ करना पड़ेगा बेसन और बेसन और दही का मास्क। अगर आपके बाल ड्राई हैं तो बिल्कुल यूज़ मत करना, क्योंकि बेसन जो है आपके बालों का एक्सेस ऑयल एब्जॉर्ब करने की टेंडेंसी रखता है। तो अगर उसमें एक्सेस ऑयल है ही नहीं तो आपके बाल थोड़े फ्रिजी हो जाएंगे। बट जिनके बाल बहुत चिपचिप हैं, ऑयली हैं और स्कैल्प भी ऑयली है, उनके लिए बहुत अच्छी रेमेडी है। तो इन तीनों मास्क में से आप कर सकते हैं। ये मैंने एक एड ऑन पॉइंट दे दिया आपको। सो, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE करना, बेल नोटिफिकेशन पे ज़रूर क्लिक करना, जिससे कि कोई भी अपलोड आप कभी भी मिस ना कर सकें। मैं जल्दी मिलूंगी एक और रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।